असलाम अलेकुम मैं डॉक्टर नदा वहीत फिजिकल थेरपिस्ट हम देप्ती लास्ट वीडियो में डिस्कुस किया था कि एक्जाम्स की प्रेपरिशन कैसे की जाए यानि एक्जाम्स में जो नंबर ले जाते हैं वो कैसे ले जाए वो कौन-कौन से टिप्स और ट्रिक्स न जिसकी बेसिस पर आप एक्जाम्स में अच्छे नंबर ले सकें तो आज हम बात करने वाले हैं बीसिक्यूज हैक्स की वो कौन-कौन से हैक्स हैं जिसकी बेसिस पर आप एक्जाम्स में बहुत अच्छे नंबर ले के आ सकते हैं या आप वो कौन-कौन सी कौन मिस्टेक्स करते हैं जिसकी वज़ासे आपकी पढ़ती तो अच्छा हैं लेकिन तब भी नंबर कम आते हैं अरे इस का अंसर ये भी तो अरे मुझे तो सारा पेपर आता था लेकिन मैंने फिर भी गलत आंसर लगा दिये आप क्या करूं सब चीजे पढ़ने के बावजूत इतनी महनत करने भी मेरे सारे सवाल गलत हमेशा क्यों होते हैं या गलत तक माँ क्यों करके हैं हम एंसर पसक्रण्भा करें हम जर्रण एमसर वाहर हैं आत करें बच Von Y5 का हैं आपके नंबर आपके लिए बहुत इंपॉर्टन्ट है आप जो भी इंट्रेस दे रहें जो पी आप एक्जाम्स दे रहें तो आपके पूरी साल के महनत है तो इसलिए काइंडली महरवानी फरमा के तुक्का लगाने में जो पाकिसानी अगर हम बात करते हैं तो हम तुक् हम आज आप से कुछ हैक्स करेंगे और हैक्स पर आप अमल कर लेंगे तो आपके लिए बहुत सदा सानी रहेंगे नंबर वन हाक इस डिवाइड यूर पेपर इन थ्री पार्ट्स यानि आपको जो भी एक्जाम कर टाइम टेबल है एक घंटा एट गंटा यह दो घंटे तो आपको बदा है आपने पहली दफ़ा में वह करने ने और आ हो सवाल स्वाल कर लें जिसके आंसर सब्सकन यह को हंट्रिट पर पते हैं कभी अभी यह एह होते हैं कि पहला पढग मुझे हाँ दूसर 서 Pan Su Ken that तर वह उस बहुत मुझत था ६्रत है third सवाल के दब हमारे तो दो next questions की तरफ move on करते हैं हमारे पस brain में ability होती है कि जब आप एक दब चीजे पढ़ लेते हैं उसकी बाद आपको जो brain जो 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 बहुत सारी सवाल हो जाएंगे अब उन सवालों की बात करते हैं जो बहुत जीदा मुश्किल है जो आप से सवाल नहीं हो रहे उनके लिए आप क्या किया जाए जब हम सेकंड है की बात करें रहे हैं अगर आपके पास four options आपके पास five options एंट आपके जो बहुत सबसे रहे हैं जो लगते बिल्कुल भी नहीं होगा उसके बाद आपके एक जो दो चार प्रशंब्समें इसमें रहे हैं तो इसमें प्रभाइबली बहुत जाद ही होता है कि आपके बद सorous दो आंसर जिसे होते हैं जिसमें आप करते हैं जो सबसे बेस्ट होगा मुसको चूज करते हैं नहीं आपने इलिमिनेशन टिक्नीक वाले है को युज करने अर्थ आपने पसे पहले जो आंसर प्रोबिबली आपको लगता है वो नहीं है यह को स्कॉट करने पर उसके बद सेकिंड वाला ओट करने इस तर आपके बस अगर आपके पास चार ये पांच सवाल ऐसे हैं तो अब सबका जवाब जो होगा वो एक नेजर सा नहीं होगा और टेक्नीक हमारे पास है लिसन टू यूर गट और बिलीब इन यूर विस्टम यानि अगर आपने बहुत अच्छे से पढ़ा है तो आंसर आपको आता होगा इसके लिए आपको क्या करने हैं बस बहुत थोरिली आपने questions को अच्छे से पढ़ने हैं चितने अच्छे से आप सवाल पढ़ेंगे उतने अच्छे से आप answer कर सकते हैं आप जब सवाल पढ़ने पर आएं तो बहुत थोरिली उसको पढ़ें एक एक word पढ़ें in, out, medial, lateral, right left, before, after इसको बहुत अच्छे से पढ़के आप करें अगर आपने बहुत अच्छे से पढ़ा है तो उसका answer आपको आता है जब आप बहुत अच्छे से सवाल पढ़ें अब आपको जो answers लग रहें आप अपनी जो gut है अपनी जो wisdom है उस पर believe करें और बिल्कुल वो सहीं कह र स्मार्ट and practice practice practice. Practice makes a man perfect. जब भी आप पढ़ें उसके notes बनाएं उसके short notes अपके वास pictures की पॉर्म में हो screen shots की पॉर्म में हो आप notes बनाएं highlights करें और जब आपके exams आएं आप उनी ही से पढ़ें और आप question paper उसे related solve करें. जितना आप practice करते जाएंगे जितना आप सवाल solve करते जाएंगे जैसे आप questions online test दें, questions करें, जो BCQs के अगर आपके अताबिक paper आ रहे हैं तो BCQs जादे जादे solve करें तो it will help you out आज मैंने आपके साथ कुछ BCQs hacks share किये हैं जिनका आप follow करें के exam से बहुत अच्छे number ले सकते हैं All the best for your exams अगर आप चाहते हैं कि मैं Viva hacks related बे videos मनाओ यारी वो hacks आपके Viva में help out करें तो comment section में comment करके बताईए मेरे videos अगर आपको पसंद आरें तो like करें, share करें और subscribe को बटन दवाना भूलें मत Thank you, अपना ख्यार लखेगा Allah आपज